नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ sooji ka danedaar halwa। इसे हम परफेक्ट मेजरिंग के साथ बनाएँगे, जिससे कि आपका हलवा एकदम खिला खिला दानेदार बनेगा। आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैंने डाली है हाफ़ कप सूजी। हाफ़ कप ही मैंने डाला है देसी घी। अब हम इसे दोनों को गोल्डन ब्राउन होने तक कंटिन्यू चलाएँगे। आप इसे लगातार चलाते रहिए, जिससे कि हमारा हलवा नीचे लगे नहीं, जले नहीं। ये देखिए हमारा जो सूजी है वो गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम यहाँ पर ऐड करते हैं आधा कप चीनी। जितनी हमने सूजी ली थी हम उतना ही हमने देसी घी लिया है और उतना ही हमने चीनी ली है। इसमें मैं ऐड करा है ये मैंने तीन कप पानी। पानी हमें इसमें तिगना रखना है। देखिए अब मैं यहाँ पर डालूँगी इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स। किशमिश है, चिरौंजी है, मैंने इन्हें धो के अच्छे से फिर इसमें डाल दिया है। कुछ बारीक कटे हुए बादाम, दो इलायची। अब हम इसे ढककर पकाएँगे। ये देखिए हमारा हलवा कितने अच्छे से पक गया है, कितना सुंदर कलर आया है इसका। अब मैं यहाँ पर इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा ग्रेटेड किया हुआ ना, सूखा नारियल। ये देखिए हमारा हलवा बनकर तैयार है। एकदम दानेदार खिला खिला हलवा बना है। आप इसे ज़रूर बना कर देखिए। अगर आपको मेरी ये सूजी के हलवे की रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।